नमस्कार दोस्तों, SR Group Passion Education में आप सभी का स्वागत है। देखिए साथियों, आज बहुत ही शानदार टॉपिक है vadhyayantra। राजस्थान की जितनी भी परीक्षाएं हैं, अगर उनमें rajasthan gk है तो यहाँ से एक प्रश्न तो निश्चित तौर पर ही उठाया जाता है, और इसमें अगर अच्छे से नहीं पढ़ा गया है तो गलत होने के चांस भी बहुत ज़्यादा रहते हैं। तो आज ये साथियों vadhyayantra वाला टॉपिक अपन कंप्लीट ही करते हैं, बहुत ही शॉर्ट्स नोट्स के रूप में। वीडियो पूरा अंत तक देखेगा, हो सके तो लाइक भी कीजिएगा। लोक संगीत को रोचक, प्रभावशाली एवं लयात्मक गति प्रदान करने का साधन ही लोक vadhyayantra कहलाता है साथियों। यानी जितने भी संगीत सुनते हैं आप, उनमें जो ट्यून सी आती है साथियों, कहते हैं ना कि ये ट्यून आ रही है इसमें, तो वो ट्यून इन वाद्य यंत्रों के द्वारा ही बजाई जाती है। चाहे कोई भी हो, सारंगी हो, इकतारा हो, रावणहत्था हो, हारमोनियम हो या अन्य कोई वाद्य यंत्र। इससे उस लोक संगीत में रोचकता आती है, वह प्रभावशाली यानी जो व्यक्ति सुन रहे हैं उन पर अपना प्रभाव डालता है, लयात्मक है, लय के साथ में आपको सुनाई देता है। जिस प्रकार से जिस लय में गाया जा रहा है उसी के अनुसार वह वाद्य यंत्र ट्यून निकालता है, जिससे और भी मधुरता आती है साथियों उसमें। vadhyayantra आपके चार प्रकार के होते हैं। एक, एक नंबर दे रखा है तत्व vadhyayantra। देखिए क्या होता है, जिन वाद्य यंत्रों में तारों के द्वारा स्वरों की उत्पत्ति होती है, तारों के द्वारा, तय से तार और तय से ही तत्व वाद्य यंत्र, थोड़ा सा ध्यान रखेंगे इसको, तत्व वाद्य यंत्र आपके कहलाते हैं। तो तारों का जिन वाद्य यंत्रों में उपयोग किया जाता है उनके लिए एक छोटी सी ट्रिक है। देखिए, साईं राज का गुर चोसू चिसू मैं भर दूं, तो ये छोटी सी ट्रिक है, इनके माध्यम से भी आप याद कर सकते हैं या अन्यथा ऐसे भी याद रखें। सारंगी है, इसमें तार का उपयोग किया जाता है। जंतर है, रबाज, चिकारा, रबाब है। ये रबाज और रबाब अलग अलग हैं साथियों। इकतारा, कामयाचा, चौतारा, सुरिंदा, दुकाको, रावणहत्ता, गुजरी, सुरनाई, बपंक या अपंक, ये सभी जितने हैं vadhyayantra, कभी देखिएगा आपको मौका मिले तो गूगल पर सर्च करके जो जो आपको दिखाई देते हैं उनके साथ में चित्र आप देखेंगे तो और ज़्यादा आपके ध्यान में रहेगा।
तो इनमें साथियों तारों का उपयोग किया जाता है। तारों को अपनी अंगुलियों से जैसे भी ट्यून प्रदर्शित की जाती है उसी प्रकार से उसको बजाया जाता है। इनसे क्या निकलते हैं? स्वर निकलते हैं, वो तत्ववाद्य यंत्र कहलाते हैं। आगे इसमें और दे रखा है कुछ प्रमुख तत्ववाद्य यंत्रों का उल्लेख भी है। देखिए, सितार, वीणा व ईरानी तंबूरा हिंदू मुस्लिम शैली का है। हिंदू और मुस्लिम शैली का क्या है? मिश्रण है। वीणा व ईरानी तंबूरा, सितार, और इसका आविष्कार किया है अमीर खुसरो ने। सितार का आविष्कार किसने किया? अमीर खुसरो ने। हिंदू मुस्लिम शैली का मिश्रण है और प्रसिद्ध सितार वादक भी कई बार पूछ लिया जाता है। तो ये आपके हैं रविशंकर। कहाँ के हैं? जयपुर के, जयपुर से संबंधित हैं। तो इतनी बातें आपको सितार में ध्यान में रखनी है। वीणा व ईरानी तंबूरा यानी हिंदू मुस्लिम शैली का मिश्रण है। अगला है सारंगी, तत्ववाद्य यंत्र है ये भी, और सर्वश्रेष्ठ यंत्र है तत्ववाद्य यंत्रों में। इसमें आपके 27 तार होते हैं साथियों। मारवाड़ के जो जोगी हैं गोपीचंद, भरथरी, निहालदे आदि के ख्याल गाते समय सारंगी का प्रयोग किया जाता है। सर्वश्रेष्ठ यंत्र तत्ववाद्य यंत्रों में सारंगी, कितने तार होते हैं? 27। और कुछ व्यक्ति हैं जिनको जोगी बोलते हैं, इनके द्वारा सारंगी का प्रयोग किया जाता है कब? ख्याल गाते समय। अगला है रावण हत्था। यह राजस्थान का सबसे प्राचीन वाद्य यंत्र है साथियों। सबसे पुराना वाद्य यंत्र रावण हत्था है। बहुत बार प्रश्न यहां से उठाया गया है। जिसका निर्माण आधे कटे नारियल की कटोरी से होता है, जिसमें 9 तार होते हैं। इसमें कितने होते हैं साथियों? 9 तार। जिसका प्रयोग डूंगर जी के भोपे व पाबूजी के भोपे पाबूजी की फड़ गाते समय वह कान गुजरी जाति के लोग भी करते हैं। तो ये रावण हत्था में आपको ध्यान में रखना है। रावण हत्था बहुत बार क्वेश्चन में आया है साथियों। आगे देखिए, इसमें ध्यान रहे साथियों, रावण हत्था लोकवाद्य यंत्र है में बांस का लंबा तना होता है, जिसमें बकरी के चमड़े की परत से ढका आधे नारियल का खोल जुड़ा होता है। जो बकरी का चमड़ा होता है, चमड़ी, उसकी परत से ढका आधे नारियल का खोल जुड़ा होता है और एक लंबा बांस का तना होता है। फिर उसमें तारों को जोड़ा जाता है और उसको कहते हैं रावण हत्था। एक वाद्य यंत्र है आपका गुजरी, इसमें 9 ही तार होते हैं, जो रावण हत्था से मिलता जुलता वाद्य यंत्र है।
एक तारा साथियों, इसका संबंध नारद जी से है। इसमें दो ही तार होते हैं। एक तारा, नाम एक तारा और तार होते हैं दो। संबंध किससे है? नारद जी से। जंतर देखिए, यह वीणा का प्रारंभिक रूप है। इसमें पांच या छह तार होते हैं, जिसका प्रयोग भोपे करते हैं देवनारायण जी की फड़े पढ़ते समय। ये रबाब और रबाज, इनमें अंतर देखिए, इसमें चार ही तार होते हैं रबाब में, और रबाज में आपके होते हैं, यह कामयचा, कामयचा यंत्र की तरह है। इसको गज की जगह अंगुलियों से बजाते हैं। गज की जगह अंगुलियों से बजाया जाने वाला तत्व वाद्य यंत्र रबाज, और इसमें चार तार होते हैं। आगे चिंकारा, इसका एक सिरा प्याले के आकार का होता है जिसमें तीन तार होते हैं। एक सिरा क्या होता है? प्याले का, प्याले के आकार का, प्याला तो जानते होंगे सभी, जिसमें तीन ही तार होते हैं। प्रदेश के प्रमुख वाद्य यंत्र फर्स्ट जारी है और इसमें अगला आपका है सुरिंदा। इसके गज पर घुंघरू लगे होते हैं। कमायचा यह सारंगी जैसा ही है, लेकिन इसमें तार कितने हैं? सत्ताईस। और मुख्य प्रयोग करता है मांगणियार कमायचा के, सबसे ज्यादा प्रयोग इन्हीं के द्वारा किया जाता है, मांगणियार के द्वारा। ध्यान रहे साथियों, सन 2012 में साकर खान को कमायचा वाद्य में प्रवीणता के लिए पद्म श्री से सम्मानित किया गया था। 2012 में साकर खान को कमायचा वाद्य यंत्र में जो बजाते हैं, बजाने के लिए। अगला है आपका तंदूरा, जिसको वेणु भी कहते हैं, चौतारा भी कहते हैं और निशान भी बोला जाता है। एक ही नाम है, तंदूरा, वेणु, चौतारो, निशान। यह सितार व तानपुरे की शकल का है, जिसमें चार तार होते हैं। इसे अंगुलियों में मिजराब पहनकर बजाया जाता है। अंगुलियों में कुछ पहना जाता है जिसको बोलते हैं साथियों मिजराब। किसी ने देखा है क्या ये? और चार तार होते हैं, उनको ही बजाया जाता है। सितार व तानपुरे की शकल का है ये। भपंग, यह डमरू से मिलता जुलता वाद्य यंत्र है। डमरू तो आप सभी ने देखा होगा, बीच में तो थोड़ा सा ऐसे सटका हुआ और इस प्रकार का एक आकार का होता है। छोटे बच्चों के हाथ में देखा होगा आपने, इस प्रकार से थोड़ा पता होगा सभी को, डमरू सभी जानते हैं। जहूर खां मेवाती भपंग के जादूगर माने जाते हैं। डमरू से मिलता जुलता वाद्य यंत्र आपका भपंग है और इसके जादूगर हैं भपंग के, याद रखें जहूर खां मेवाती।
भपंग ये भी पूछा गया है काफी बार साथियों। मोहन वीणा रस के निर्माता पंडित विश्व मोहन भट्ट, जयपुर। इन्होंने नई राग गो रामा का सर्जन किया। इसमें ग्रैमी अवार्ड से सम्मानित इनको किया गया है पंडित विश्व मोहन भट्ट को। मोहन वीणा रस के निर्माता हैं ये। प्रसिद्ध सुर नाई वादक पेपे खां, पुष्कर के प्रसिद्ध नगाड़ा वादक रामकिशन हैं। सुरनाई वादक कौन है? पेपे खां, और नगाड़ा वादक रामकिशन। तो ये तो बात हो गई साथियों तत्व वाद्य यंत्रों की। और अब पढ़ते हैं अपन सुशीर वाद्य यंत्र। जितने भी दे रखे हैं बहुत ही शॉर्ट नोट्स के रूप में हैं ये। जिन वाद्य यंत्रों में फूंक मार फूंक मारने से स्वरों की उत्पत्ति होती है उनको कहते हैं सुशीर वाद्य यंत्र। सुशीर का ही मतलब क्या है? हवा से है। और फूंक मार के जो स्वर की उत्पत्ति होती है तो उन यंत्रों को कहते हैं सुशीर वाद्य यंत्र। ये एक छोटी सी ट्रिक है साथियों। बिना साह असी मोर तुसी सुमन बाकी सबू हटोना। तो इससे जितने भी हैं ये बिना अलगोजा, जिसको बीन पुंगी भी कहते हैं, सपेरों के द्वारा जो सांप को पकड़ने के लिए, काबू में करने के लिए बजाई जाती है, या सांप जिस पर नृत्य करता है, बीन पुंगी। अलगोजा राज्य वाद्य यंत्र भी है साथियों अलगोजा। सिंगा, तुरई, मसक, करना, हरनोई, मोरचंग, सिंगी, नड़ नफीरी, सतारा, टोटो, सहनाई, रणभेरी, सुरनाई, बांकिया, बुगल, नागफणी, ये जितने भी क्या हैं सुशीर वाद्य यंत्र हैं, सभी को फूंक मार के बजाया जाता है। तो इनको ऐसे ध्यान में रखेंगे आप। और इनका उल्लेख भी दे रखा है, देखिए नीचे सहनाई सबसे पहले। यह सुशीर वाद्य यंत्रों में सर्वश्रेष्ठ वाद्य यंत्र है। सहनाई को नफीरी या सुंदरी भी कहते हैं। बांकिया यह पीतल का बना होता है, जो एक धार्मिक वाद्य यंत्र है, जिसका प्रयोग करते हैं लंगा गायक। कौन से गायक? लंगा। बांकिया बना होता है साथियों पीतल का और धार्मिक वाद्य यंत्र है, धर्म विशेष से लेकर के। मसक यह यंत्र आपका थैले नुमा जैसा होता है, जैसा आपका थैला होता है उसी प्रकार का मसक। और नड़ है, जो नड़ वाद्य यंत्र है, यह आपका मसक जैसा ही होता है, थैले नुमा। जैसलमेर का करना भील प्रसिद्ध नड़ वादक है, करना भील जैसलमेर का है। नागफणी यह पीतल से बना सर्पिलाकार का होता है। आकार कैसा है इसका? सर्पिलाकार, सर्प के जैसा, और बना होता है पीतल से, इसको कहते हैं नागफणी।
नाग इसमें नाम दे ही रखा है साथियों, तो इससे ध्यान में रखें आकार इसका। तारपी यह लौकी से बनाया जाता है, लौकी को सुखा करके उसको फिर उससे बनाया जाता है तारपी, फिर फूंक मार के इसको भी बजाया जाता है। इसके बाद में आपका सतारा, यह वाद्य यंत्र बांसुरी, अलगोजा व शहनाई का मिश्रित रूप है। बांसुरी, अलगोजा व शहनाई का मिश्रित रूप क्या है? सतारा। शंख, यह एक जंतु का अंडा है जो समुद्र से उत्पन्न होता है। जंतु का अंडा शंख, मंदिरों में आपने देखा होगा, जहीं जहां पर भी कोई धार्मिक कार्य किया जाता है वहां पर शंख बजाया जाता है। मृत्यु के समय जब शमशान भूमि में सबको ले जाया जाता है तब भी शंख को बजाते हैं। पुंगी या बीन, इसे कालबेलिया सपेरे सांप को पकड़ते समय बजाते हैं, जैसा कि मैंने आपको शुरू में ही बताया था, सांप को पकड़ते समय। मोरचंग होठों के बीच रखकर बजाया जाने वाला यह वाद्य यंत्र, और जूझ हार्प भी इसको कहते हैं मोरचंग को, ये भी नाम ध्यान में रखें, जूझ हार्प। तो ये इंपॉर्टेंट है, होठों के बीच में रखकर बजाया जाने वाला वाद्य यंत्र मोरचंग कौन सा है? ये सुशीर। हारमोनियम, ये भी एक वाद्य यंत्र है साथियों, हवा से ही बजता है। जब उसको पट्टियां होती हैं उसमें खींचा जाता है उनको, तो हवा उसमें भरी जाती है। महमूद धौलपुरी का संबंध हारमोनियम वाद्य यंत्र से है। जयपुर घराने के उस्ताद अलादिया खान के पंडित गोविंद राम तांबे शिष्य थे, जिन्होंने हारमोनियम बजाने में क्रांति ला दी थी। तो ये ध्यान में रखें हारमोनियम। ध्यान रहे साथियों, पंडित शिवकुमार शर्मा का संबंध संतूर वाद्य यंत्र से है। तो पंडित जसराज का संबंध डागर घराने से है। पंडित पुरुषोत्तम दास प्रसिद्ध पखावज वादक थे, पखावज वादक। अब वाद्य यंत्रों में आपका तीसरा है अवनद या ताल वाद्य यंत्र। पशुओं के चमड़े से निर्मित वाद्य यंत्र जिसको चोट मारने से स्वरों की उत्पत्ति होती है, अवनद ताल वाद्य यंत्र कहलाते हैं। चमड़े से बना होता है और जब इसको चोट मारते हैं, पीटते हैं तो स्वरों की उत्पत्ति होती है। ये एक ट्रिक है, डेढ़ की डाडी को मामा धो दे और चढ़ो नौतान मृदंग। तो इस प्रकार से डेरू आपका दीपको, धौसा, ढोलक, नगाड़ा, डमरू, मांदल, दमामा, नौबत, मृदंग, ढाक, माठ, चंग, तासा। तो कुछ तो आप जानते होंगे, डमरू है, नगाड़ा है, ढोलक है, डेरू है, तासा है, चंग है। बाकी जिनके बारे में आपको पता नहीं है तो एक बार ज़रूर सर्च कीजिएगा, इनकी तस्वीरें देखें आप, बार बार देखेंगे तो याद रहेगा।
अवनद ताल वाद्य यंत्रों के बारे में और देखिए ज़्यादा जानकारी। नौबत धातु की अर्ध अंडाकार कुंडी को भैंसे की खाल मढ़कर चमड़े की डोरियों से कसकर लकड़ी के डंडों से बजाया जाने वाला नौबत वाद्य यंत्र प्राचीन काल में युद्ध के समय वह वर्तमान में मंदिरों में बजाया जाता है। अब देखिए कितनी बातें लिखी हुई हैं इसमें। पहली बात तो ये धातु की अर्ध अंडाकार कुंडी को भैंसे की खाल मढ़कर और चमड़े की डोरियों से कसकर लकड़ी के डंडों से बजाया जाता है। तो ये है आपका नौबत। प्राचीन काल में बात करें तो युद्ध के समय और अब की बात की जाए तो मंदिरों में। बहुत से संगीत हैं, गीत हैं, उनमें इनका नाम भी आता है। मांदल राजस्थान का एकमात्र ऐसा लोक वाद्य यंत्र जिसकी डोटी में तनाव के लिए पखावज की तरह लकड़ी के गुटके डाले जाते हैं, पर रावलों की मांदल है। इसका निर्माण मिट्टी से होता है और इसे शंकर पार्वती का वाद्य यंत्र माना जाता है। मांदल को शंकर पार्वती का वाद्य यंत्र, रावलों की मांदल, निर्माण इसका मिट्टी से होता है, जिसे अधिकतर गवरी नृत्य, विवाह एवं ग्राम देवालयों में बजाया जाता है। ये आदिवासी भीलों एवं गरासियों का प्रमुख वाद्य यंत्र है। तो ये ध्यान में तो आपको ही रखनी होंगी साथियों। आगे आपका नगाड़ा या बम, यह सुपारी के आकार का अवनद वाद्य यंत्रों में सबसे बड़ा यंत्र है। नगाड़ा बहुत बड़ा होता है, जिसे राणा ढोली जाति बजाती हैं। पुष्कर के प्रसिद्ध नगाड़ा वादक रामकिशन हैं। मुस्लिम क्षेत्रों में या मुस्लिम के जो त्यौहार आते हैं, आपने देखा होगा ताजिया वगैरह निकलते हैं, उनमें नगाड़ा बजाया जाता है। तो यह आपने देखा होगा बड़ा होता है थोड़ा इस प्रकार से, और यहाँ से इसको पीट पीट करके बजाया जाता है। यहाँ से दो डोरियाँ लगी रहती हैं जिनको गले में इसको आसानी से लटकाया जा सके। और इसी प्रकार से आपका ढोल है, यह सबसे प्राचीन व मांगलिक वाद्य यंत्र है। डफली, यह डफ का छोटा रूप है। डफ, डफ होते हैं ना साथियों, इस प्रकार से गोल गोल बने हुए, जो आपकी गिंदड़ होती है, शेखावाटी में प्रसिद्ध है गिंदड़। उस समय चंग है, डफ है, ये बजाए जाते हैं।
घेरा, डफ का छोटा रूप क्या है? डफली। इसकी आकृति अष्टभुजाकार है, जो डफ के समान ही होती है, अष्टभुजाकार। इस प्रकार से इसमें भुजाएं बनी होती हैं, अष्टभुजाकार होता है और इस प्रकार से होता है साथियों। थोड़ी सी इसमें क्या है, डफ के आकार का होता है, कुछ में गोलाई होती है और कुछ कुछ में इस प्रकार से आकार दिया जाता है। तासा, इसकी आकृति परातनुमा होती है, परात सभी दे, देखी होगी, जिसका प्रयोग सर्वाधिक मुस्लिम समुदाय के लोग ताजिए मुहर्रम के अवसर पर करते हैं, तासा। डमरू, यह शिव का वाद्य यंत्र है जिसका सर्वाधिक प्रयोग मदारी करते हैं। डेरू या ढाक, यह डमरू का बड़ा रूप है। जो डमरू होता है उससे थोड़ा सा बड़ा होता है डेरू या ढाक। खंजरी, चंग जैसा ही यंत्र है ये भी खंजरी। डोसा, इसकी आकृति नगाड़े जैसी ही होती है। दमामा टामक, यह कढ़ाई के आकार का लोहे का बहुत बड़ा नगाड़ा होता है। दमामा या टामक कढ़ाई के आकार का लोहे का बना हुआ। और लास्ट है साथियों घन वाद्य यंत्र, धातु से निर्मित, ये धातु से हैं, जिस पर चोट मारने या आपस में टकराने से स्वरों की उत्पत्ति होती है, घन वाद्य यंत्र कहलाते हैं। श्री महात्मा रथ से जहां कर चीख बढ़े, तो ये ट्रिक है। श्रीमंडल है, माटे, झांझ, चीपियां, मजीरा, रमझोल, करताल, खड़ताल, हाकल, थाली, कागरच, बरनी, इतने हैं ये आपके घन वाद्य यंत्र। चीपिया सब आ जाते हैं इसमें, मंजीरा, रमझोल। इनका उल्लेख दे रखा है, देखिए। खड़ताल या करताल, यह साधु सन्यासियों का वाद्य यंत्र है। जैसलमेर के सदीक खां मांगणियार खड़ताल के जादूगर थे। रमझोल, घुंघरू को नीचे से घुटनों तक बांधना रमझोल कहलाता है। घुंघरू होते हैं, लोहे के बने होते हैं और उनको घुटनों से घुटनों तक बांधना। श्रीमंडल, इसकी बनावट झाड़ी नुमा पौधे के समान होती है। कागरच, इसका आकार झुमके के समान होता है, कागरच। तो ये घन वाद्य यंत्र आपके खड़ताल, रमझोल, श्रीमंडल, कागरच। और ये भी जाने देखें, सारंग संगीत दोपहर के समय गाया जाता है, तो केसरिया बालम मांड शैली का गीत है। केसरिया बालम क्या है? मांड शैली का गीत है। और सारंग संगीत आपका दोपहर के समय। जैसलमेर बाड़मेर में पाई जाने वाली संगीत जाति लंगा यानी लोक गायक जाति है।
यह है जैसलमेर बाड़मेर में पाई जाने वाली जाति लंगा। जोधपुर में उन्नीस सौ छिहत्तर सतहत्तर में लोक वाद्य संग्रहालय की स्थापना की गई। प्रसिद्ध गजल गायक मेहंदी हसन राजस्थान के झुंझुनू जिले में पैदा हुए, तो सितार वादक रविशंकर जयपुर से संबंधित हैं। राजस्थान में उमर फारूक मे, फारूक मेवाती का संबंध संगीत क्षेत्र से है, तो वाद्य यंत्र टामक का संबंध मेवात क्षेत्र से है। राजस्थान कबीर यात्रा का संबंध है गायन क्षेत्र से है। तो ये अलग अलग क्षेत्रों में है, क्षेत्र विशेष से संबंध रखने वाले, तो इनको भी ध्यान में रख लें। टामक का संबंध किससे है? मेवात क्षेत्र से। और उमर फारूक मेवाती का संबंध संगीत क्षेत्र से है। मेहंदी हसन सितार ये गजल गायक हैं और सितार वादक हैं रविशंकर जो जयपुर से संबंध रखते हैं। तो ये टॉपिक है साथियों बहुत ही शानदार, ये मुख्य मुख्य बातें हैं, इतनी तो आपको ध्यान में रखनी ही होंगी इसमें से। बहुत ही शानदार शॉर्ट नोट के रूप में है ये। तो वीडियो पसंद आए तो आगे और भी आपको टॉपिक इसी प्रकार से करवाते रहेंगे। लाइक कीजिएगा और हो सके तो कमेंट भी कीजिएगा कि आपको कितना पसंद आया। आज के लिए बस इतना ही साथियों, कल फिर मिलते हैं एक नए टॉपिक, नई जानकारी और नए वीडियो के साथ में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।